आज फिर से प्रेशर माउंट होता हुआ उसने अपने रेंज को तोड़ा था उसके बाद से देखे किस तरह से पोडिशन बिल्डप होती चले जा रही है वोल्टास में मैसिव शॉट्स अभी भी क्रिएट के जा रहे हैं गुरांग सर यह अचा आपने आज कुछ फिक नहीं जोजीत में क्या खरीद रहो आप लोग सब अशिश अभी अभी कुछ समय पहले जो यूपीयल के नतीजा है उसके बारे में जिकर हो रहा था जिस तरीके से बारिश का मौसम का आगमन होना है और जिस तरीके से मौसम विभार ने जो अनुमान बताया है बारिश को लेकर के के इस साल भी मेरे गाल से चौथा या पाँचवा साल होगा निरंतर लॉंग टर्म आवरिज इसके आधार पर इस बार भी बारिश होने की संभावना है तो जाहिर है के क्रिश शेत्र काफी चर्चा में रहेगा और हमारा अनुमान यह है कि फर्टिलाइजर और यूरिया की जो खपत है वो भी उपर जाएगी तो हमें लग रहा है कि यूपियल नतीजों के बाद हमने जो हमारे लक्ष है वो उपर के तरफ बढ़ाय करीबन नौसो नौसो बीस के लक्ष किये हैं आशिश और जहां पर यह स्टॉक आज के तारीख में कामकाच कर रहा है नतीजों के आधार पर नीचे के तरफ के दाएरे हमें काफी सिमित लगते हैं 780-85 वाला स्टॉक है जो 900-920 तक गवरांग सर को लग रहा है सुबह यतिन बतारते सीले से को 1100 लग रहा है यूपियल को रखे रडार पे एक्सपर्ट्स को फंडमेंटली विल प्लेज नजर आता है फिर इसका मतलब यह स्टॉक लेकिन गापसर वोल्टाज ज़रा देखिएगा किस तरह से रोज पिटाई आज भी अच्छे कासे शॉट्स बिल्ड आप होते वे नजर आ रहे हैं यह वीक्नेस और बढ़ेगी अभी सेल कर दूंगा इसको कर दीजिया लेकिन स्टॉट नहीं करना चीए लेकिन बाय करना तो एक अधर 30 को पर खरी दीए अगर यह थाउजन नहीं होता तो मैं स्टॉट कर लेता लेकिन थाउजन एक स्टॉंग सैकोलोजिकल सपोर्ट है तो इंपोर्टन क्रूशल लेविल है वोल्टास के लिए अगर यह टिक गया तो तर असल एक बाउंस बैक का भी प्ले बन सकता है तो जरा इन लेवल्स को वाच आउट करिए जहां पे इस समय वोल्टास खड़ा हुआ है गवासर क्या ट्रेट पकना ओपनिंगे बाद हिंदुस्तान जुनिलिवर अच्छा लगा अच्छी एक वरीद में कि बहुत अच्छा बेस बनाया तीन बार से एकी सो पचीस का स्टॉप लगाई है अपसाइड बाइसो पचास पॉसीबले एक दो दिन देना पड़े लेकि करना पड़े पत्वार से एक वरीद में के बार से एक वरीद में के वरी एक वरीद में के वरीद